Hello viewers, India versus Australia के मुकाबले में क्या हुआ, shubhmangill का शतक आया और भी कुछ काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा आपको। और South Africa versus West Indies, South Africa ने कैसे अपनी वन साइडेडली सीरीज जीती एंड यहाँ पर न्यूजीलैंड वर्सेस श्रीलंका में क्या ट्विस्ट एंड टर्न्स देखने को मिले। तो इन तीन टेस्ट मैचों के बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। तो अगर आप पहली बार आ रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए वीडियो स्टार्ट कर। इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का चौथा टेस्ट चल रहा होता है और डे थ्री होता है, जहां पर टीम इंडिया छत्तीस रन से शुरुआत करती है। तो यहाँ पर रोहित शर्मा और shubhmangill थोड़ी अच्छी शुरुआत करते हैं, बट आधे घंटे में ही रोहित शर्मा आउट हो जाते हैं, बहुत डिसमिसल होता है। तो यहाँ पर हम ऐसे आउट होना रोहित शर्मा का एक्सपेक्ट बिल्कुल भी नहीं करते। फिर चेतेश्वर पुजारा आते हैं, पका देते हैं वो ऑस्ट्रेलिया की टीम को, बहुत ही बेहतरीन बयालीस रन बनाते हैं। और बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में दो हज़ार से भी ऊपर रन उनके हो चुके हैं ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, जो कि हमेशा से ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अच्छा परफॉर्म करते हुए आए हैं चेतेश्वर पुजारा। देन उसके बाद आते हैं विराट कोहली, जिनसे उम्मीद की जाती है कि जैसे उन्होंने अपने करियर में बल्लेबाजी की है और बहुत टाइम हो गया उनको टेस्ट में अर्धशतक लगाए, तो आज उन्होंने बहुत ही शानदार अर्धशतक लगाया। बट जिसकी बात करना हम शायद भूल रहे हैं वो हैं shubhmangill। shubhmangill ने जो बल्लेबाजी की है वो इतनी बेहतरीन की है, उन्होंने अपने आप को लगातार प्रूव कर रहे हैं कि वो एक प्रिंस क्यों है, क्यों क्रिकेट में उनको फ्यूचर स्टार कहा जा रहा है। और स्टार इज़ राइजिंग, जो आप जान रहे हो जैसे वो अपने क्रिकेट में अपने आगे बढ़ रहा है तो वो बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाजी कर रहे हैं और शानदार एक और शतक उन्होंने जड़ा। एक ही साल में तीनों फॉर्मेट में उन्होंने शतक लगाए हैं, चाहे टेस्ट की बात कर लीजिए, टी ट्वेंटी की बात कर लीजिए, चाहे ओडीआई की बात कर लीजिए। तो यहाँ पर shubhmangill के लिए बहुत ही शानदार ये साल चल रहा है और बड़े धमाकेदार उन्होंने बल्लेबाजी की है। तो shubhmangill की बल्लेबाजी की बदौलत भारतीय टीम टू एटी नाइन पर पहुंच गई है, जहां पर टीम इंडिया मेरे हिसाब से कंफर्टेबली यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि ये मैच ड्रॉ की तरफ जा रहा है। दो सेशन तक भी बैटिंग करती है तो यहाँ पर मेरे को नहीं लगता है इसकी इस टेस्ट मैच का कोई नतीजा नज़र आएगा इतनी आसानी से। तो यहाँ पर shubhmangill ने बहुत ही अच्छी बल्लेबाजी की, बट स्टीव स्मिथ की कप्तानी हमें समझ नहीं आई। फ्लैट पिच तो थी ही, एक एंड से नथन लाइन से बॉलिंग करवाते रहे वो, और मैथ्यू कुहनेमैन से ज़्यादा और करवाना चाहिए थे मेरे अकॉर्डिंगली। वो काफ़ी इंप्रेसिव लगे मुझे वो, और टॉड मर्फी से भी काफ़ी कम बॉलिंग करवाई है। मर्फी भी काफ़ी अच्छे गेंदबाज हैं, स्टार्क का तो बहुत बढ़िया तरीके से भूत बनाया shubhmangill ने। तो अब आते हैं हम कि South Africa versus West Indies, तो ये भी काफ़ी शानदार मुकाबला चल रहा है। तो यहाँ पर साउथ अफ्रीका की शानदार बढ़त थी और टेम्बा बावुमा ने काफ़ी शानदार बल्लेबाजी यहाँ पर दिखाई और साउथ अफ्रीका को एक अच्छी बढ़त मिली। साउथ अफ्रीका की टीम ने वेस्ट इंडीज़ के लिए साढ़े तीन सौ के करीब का लक्ष्य रखा, जहाँ पर वेस्ट इंडीज़ की टीम एक सौ छह पर ढेर हो गई। दो सौ चौरासी रन के हैवी मार्जिन से साउथ अफ्रीका मुकाबला जीती। ये सीरीज़ भी टू ज़ीरो से अपने नाम करी है साउथ अफ्रीका ने। और तो यहाँ पर बावुमा की वापसी रही है सीरीज़ के लिए, जो मेन हाईलाइट चीज़ रही है। और एडन मार्करम की वंडरफुल परफॉर्मेंस फर्स्ट टेस्ट में और सेकंड टेस्ट मैच में बावुमा के काफ़ी शानदार उन्होंने शतक जड़ा यहाँ पर, जिस वजह से साउथ अफ्रीका की टीम काफ़ी अच्छा कर रही है। और अब हम बात करते हैं श्रीलंका वर्सेस न्यूजीलैंड। तो यहाँ पर एक सौ पर पाँच थे न्यूजीलैंड के। हर कोई कल ये एक्सपेक्ट कर रहा था मेरे हिसाब से कि यहाँ पर न्यूजीलैंड की टीम बहुत पीछे हो जाएगी इस गेम में, बट आप मेरी कल की वीडियो निकाल के देखना जिस पर मैंने आप साफ तौर पर ये बात कही थी कि न्यूजीलैंड का जो डाउन मिडिल ऑर्डर है ना, उसका कोई भरोसा नहीं है कि वो कब क्या कर दे, और वही उन्होंने आज किया। मिशेल ने काफ़ी शानदार पार्टनरशिप लगाई मैट हेनरी के साथ और काफ़ी ज़्यादा टेस्ट को एक बेसबॉल बना दिया और जैसे टी ट्वेंटी खेलते हैं बहुत तेज़ खेलने की कोशिश की और काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव बल्लेबाजी न्यूजीलैंड ने की और लीड ले ली यहाँ पे 18 रन की, जिससे प्रेशर था श्रीलंका के पास। बल्लेबाजी पे आते हैं, तीन विकेट गिर जाते हैं उनके और छियासी रन पे 18 रन पीछे हैं, तो कहीं ना कहीं 70 रन पर ही पहुंची श्रीलंका की टीम। तो यहाँ पर न्यूज़ ये मैच अभी एवरेज है, अगर कल आते ही न्यूजीलैंड श्रीलंका के चार पाँच विकेट गिराती है तो कहीं फिर न्यूजीलैंड वापसी कर पाएगी, नहीं तो मैं बोलूँगा कि श्रीलंका की टीम अभी काफ़ी ठीक खेल रही है। अगर एक सौ डेढ़ सौ रन की पार्टनरशिप लगती है तो न्यूजीलैंड के लिए मुसीबतें बढ़ने वाली हैं। और ये गेम एक सेशन भर का रह गया है कि एक सेशन में यहाँ पे आपकी बैटिंग अच्छी गई या फिर बॉलिंग अच्छी गई तो ये मैच आपके पक्ष में चला जाएगा। तो मेरे हिसाब से इस मैच में थोड़ा सा न्यूजीलैंड का पलड़ा भारी है, कल आते ही आउट करेंगे तो श्रीलंका का अगर ये मुकाबला हारते तो भारतीय टीम के लिए आसान रह जाएगा इस वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल पहुंचने में। तो आप बताइए कि आपको इन तीन मुकाबलों में सबसे बेस्ट कौन सा लगा। अगर वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।